नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिरोही। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। मुख्यमंत्री ने जर्मनी दौरे पर राजस्थान में उभरते अवसरों पर की चर्चा। जर्मनी की पैकेजिंग क्षेत्र की अग्रणी कंपनी मल्टीवैक ने राजस्थान में व्यापार करने में दिखाई रुचि। राजस्थान में निवेश के लिए बनाए गए सकारात्मक वातावरण के मिल रहे सुपरिणाम।अब तक 15 लाख करोड़ रुपए से अधिक के एमओयू पर हो चुके हस्ताक्षर। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने उपचुनाव वाले क्षेत्रों के जिला निर्वाचन अधिकारियों के साथ वीसी के जरिए ली बैठक। संवेदनशील और सतर्क रहकर कार्य करने के दिए निर्देश। मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma के नेतृत्व में राजस्थान सरकार के उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल ने अपनी जर्मनी यात्रा के दूसरे दिन म्यूनिख में rising Rajasthan investor road show में भाग लिया और जर्मनी के निवेशकों और इनोवेटर्स को राजस्थान में इकाइयां लगाने के लिए आमंत्रित किया। इन्वेस्टर रोड शो को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma ने जर्मनी के व्यावसायिक जगत और कारोबारी समूह से राजस्थान के ऑटोमोबाइल, ईएसडीएम, सप्लाई चेन और लॉजिस्टिक्स, पर्यटन, पेट्रोलियम, खान एवं खनिज, अक्षय ऊर्जा, रक्षा, पैकेजिंग जैसे विभिन्न क्षेत्रों में निवेश का आह्वान किया और कहा कि राजस्थान में निवेश के लिए बनाए गए सकारात्मक वातावरण के सुपरिणाम मिलने लगे हैं और rising Rajasthan global investment summit 2024 की घोषणा के दो महीने के भीतर ही अब तक 15 लाख करोड़ रुपए से अधिक के एमओयू पर हस्ताक्षर किए जा चुके हैं। म्यूनिख में आयोजित इस इन्वेस्टर रोड शो में राजस्थान सरकार ने कई बड़ी जर्मन कंपनियों के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। मुख्यमंत्री श्री शर्मा के नेतृत्व वाले प्रतिनिधिमंडल ने जर्मनी के निवेशकों, व्यापारिक समूहों और इनोवेटर्स के साथ भी बातचीत की और उन्हें राजस्थान में निवेश के लिए आमंत्रित किया। निवेशक रोड शो के अलावा मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाले प्रतिनिधिमंडल ने कई प्रमुख जर्मन कंपनियों के अधिकारियों से मुलाकात की और उन्हें राजस्थान में निवेश करने के लिए आमंत्रित किया। इसके अलावा प्रतिनिधिमंडल ने बाद में कई अन्य जर्मन कंपनियों से भी मुलाकात की, जिनमें Knauf engineering, GmbH, Horizon group, Wewli Technics, GmbH, Rodel and partner, Partex जैसी कंपनियां शामिल हैं। राज्य सरकार के प्रतिनिधिमंडल की बैठक के दौरान कंपनी के अधिकारियों ने राजस्थान में अपने कारोबार के विस्तार में रुचि दिखाई। इसमें राज्य में एक आईटी हब स्थापित करना, अपने मौजूदा ऑपरेशंस को बढ़ाना और राजस्थान द्वारा प्रदान किए जाने वाले अवसरों का लाभ उठाना शामिल है। मुख्यमंत्री श्री शर्मा के नेतृत्व वाले प्रतिनिधिमंडल ने राजस्थान के पर्यटन क्षेत्र में मौजूद संभावनाओं और विकास के अवसरों को प्रदर्शित करने और जर्मनी के हॉस्पिटैलिटी और रियल एस्टेट क्षेत्रों के निवेशकों को राज्य में पर्यटन इकाइयां स्थापित करने के लिए आमंत्रण देने के लिए विशेष रूप से आयोजित राइजिंग राजस्थान टूरिज्म मीट में भी भाग लिया।
राजस्थान में सात क्षेत्रों पर विधानसभा उपचुनाव स्वतंत्र, निष्पक्ष, पारदर्शी और भय रहित माहौल में करवाने के लिए निर्वाचन विभाग माइक्रो ऑब्जर्वर और सेक्टर ऑफिसर के रूप में अतिरिक्त मानव संसाधन नियोजित करेगा। इसी कड़ी में निर्वाचन प्रक्रिया से जुड़े अधिकारियों, कार्मिकों को अधिक संवेदनशील और सतर्क रहकर कार्य करने के लिए निर्देशित किया गया है। साथ ही जागरूकता गतिविधियां बढ़ाकर अधिकाधिक मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्री नवीन महाजन ने आज उपचुनाव वाले क्षेत्रों के जिला निर्वाचन अधिकारियों, रिटर्निंग अधिकारियों, पुलिस एवं प्रशासनिक अधिकारियों के साथ वीसी के जरिए हुई बैठक में इस संबंध में निर्देश दिए। श्री महाजन ने जिला निर्वाचन अधिकारियों से कहा कि विधानसभा क्षेत्रों में संवेदनशील मतदान केंद्रों की पहचान कर वहां अतिरिक्त माइक्रो ऑब्जर्वर या सेक्टर ऑफिसर की तैनाती कर सकते हैं। श्री महाजन ने कहा कि उपचुनाव क्षेत्रों में जिला स्तर पर स्थापित और संचालित कंट्रोल रूम में फोन नंबर एक नौ पाँच शून्य पर डायल कर शिकायत दर्ज करने और उनके निस्तारण की व्यवस्था पर औचक निरीक्षण करें। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने पिचासी वर्ष से अधिक आयु और 40 प्रतिशत से अधिक दिव्यांगता वाले मतदाताओं के लिए HOME_VOTING के विकल्प का जमीनी स्तर पर प्रचार प्रसार करने पर जोर दिया, ताकि इन श्रेणियों के ज्यादा से ज्यादा मतदाता अधिक सुविधाजनक ढंग से अपने मताधिकार का उपयोग कर सकें। उन्होंने बताया कि सात विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव के लिए 18 अक्टूबर को अधिसूचना जारी होने के बाद पांच दिन तक बीएलओ द्वारा पात्र मतदाताओं से विकल्प पत्र के रूप में फॉर्म डी प्राप्त किया जा सकता है। उन्होंने आदर्श मतदान केंद्रों की संख्या बढ़ाने और सभी मतदान केंद्रों पर चुनाव आयोग के निर्देशानुसार पेयजल, छाया, शौचालय, व्हीलचेयर आदि न्यूनतम सुविधाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। पशुपालन एवं डेयरी मंत्री श्री जोराराम कुमावत ने मंगलवार को शासन सचिवालय में डेयरी किसानों को दीपावली की सौगात देते हुए मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना की बानवे दशमलव चार एक करोड़ रुपए की अनुदान राशि उनके बैंक खातों में सीधे डीबीटी के माध्यम से जारी की। इससे प्रदेश के लगभग तीन लाख पच्चीस हजार पशुपालक लाभान्वित होंगे। श्री कुमावत ने कहा कि मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादन संबल योजना के तहत पांच रुपए की अनुदान राशि भी दुग्ध उत्पादकों को दी जा रही है, जिससे दुग्ध उत्पादकों को दोगुना फायदा हो रहा है। इस योजना का लाभ सीधे दुग्ध उत्पादकों को उनके बैंक खातों के माध्यम से पहुंचाने के उद्देश्य से डीबीटी सिस्टम द्वारा राशि हस्तांतरित की जा रही है। उन्होंने कहा कि इस योजना के लागू होने से दुग्ध उत्पादकों की आय में बढ़ोतरी हुई है, जिससे दुग्ध उत्पादक किसान पशुधन का अच्छे से पालन पोषण कर रहे हैं। जल संसाधन मंत्री श्री सुरेश सिंह रावत ने मंगलवार को अजमेर में श्री पुष्कर मेले की तैयारियों के संबंध में बैठक लेकर बेहतरीन प्रबंधन करने के निर्देश दिए। जिला कलेक्टर श्री लोक बंधु द्वारा विभागीय अधिकारियों को दायित्व सौंपे गए। जल संसाधन मंत्री ने कहा कि पुष्कर मेला अंतर्राष्ट्रीय महत्व का मेला है। इस मेले के लिए देश विदेश से श्रद्धालु आते हैं।
इनके लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएं। सुविधाओं के साथ साथ संसाधनों का भी बेहतरीन प्रबंधन किया जाए। ये हम सभी का सम्मिलित आयोजन है। जन सहभागिता से प्रशासन इसमें हमेशा उत्कृष्ट कार्य करता आया है। इस वर्ष भी सभी के सहयोग से यादगार मेला होना चाहिए। उन्होंने कहा कि मेले के दौरान सफाई व्यवस्था का विशेष रूप से ध्यान रखा जाए। संपूर्ण मेला क्षेत्र में लगातार सफाई सुनिश्चित की जाए। इसके अलावा आवश्यक मानवीय संसाधन भी लगाए जाएं। उन्होंने मेला क्षेत्र में फोगिंग, छिड़काव और एंटी लार्वा एक्टिविटी करके मौसमी बीमारियों को फैलने से रोकने, मेले के दौरान पेयजल सहित अन्य व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के लिए भी निर्देशित किया। प्रदेश भर के सभी चिकित्सा संस्थानों में साफ सफाई और आधारभूत रखरखाव में सुधार के लिए अभियान चलाया जाएगा। सभी संस्थानों को मिशन मोड में 30 अक्टूबर तक निर्धारित मानकों के अनुरूप स्वच्छता, अनुपयोगी वस्तुओं की नीलामी और मेंटेनेंस सुनिश्चित करना होगा। निर्धारित अवधि के बाद राज्य स्तर से अधिकारियों की टीमें प्रदेश भर के चिकित्सा संस्थानों का निरीक्षण करेंगी। अपेक्षा अनुरूप सुधार नहीं पाए जाने पर संबंधित प्रभारी की जिम्मेदारी तय की जाएगी। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की प्रमुख शासन सचिव श्रीमती गायत्री राठौड़ ने मंगलवार को स्वास्थ्य भवन में वीसी के जरिए विभिन्न विषयों पर समीक्षा करते हुए ये निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार प्रदेशवासियों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध करवाने के लिए प्रतिबद्ध है। श्रीमती राठौड़ ने कहा कि विगत दिनों में प्रदेश के विभिन्न जिलों में मौसमी बीमारियों का प्रसार हुआ है। इस पर प्रभावी नियंत्रण और रोकथाम के लिए अधिकारी पूरी मुस्तैदी के साथ दायित्वों का निर्वहन करें। त्योहारी सीजन को देखते हुए प्रदेश में मिलावटखोरों के खिलाफ खाद्य विभाग द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी कड़ी में खाद्य विभाग की टीम ने कार्रवाई करते हुए मुहाना में केशवाला के पास 1000 किलो से ज्यादा सरस और कृष्णा ब्रांड का नकली घी सीज करने की कार्रवाई की है। देखिए ये वीडियो।
आज मुहाना के केशवास में इस मकान में ये नकली घी बनाने का जखीरा मिला है। ये एसेंस है जो इससे कई सारे पीपे, कई लीट, हजार लीटर ये बना सकते हैं। इस एसेंस को मिला के घी बनाया जा रहा है। और ये पैकिंग मटेरियल आप देखिए सरस का, ये कृष्णा ब्रांड का पूरा नकली घी। और ये देखिए पीपों पर लगाने के सरस घी के, और आपको अंदर ले चलते हैं। देखिए ये सारा पैकिंग मटेरियल आप देखेंगे, ये कितना बड़ा भारी जखीरा है जिसमें प्रिंटेड सारा, पता नहीं किस किस की भूमिकाएं हैं, कौन इसको प्रिंट करा रहा है।
ये सरस के डब्बे देखें आप, ये पैकिंग मटेरियल है पीपों पे लगाने के। इसी तरह से कृष्णा ब्रांड के इन्होंने बनाए हैं ये कार्टन आप देखें। एक बड़ा सारा कांड है जो चल रहा है। यूपी के दो लड़के हैं, उनको पकड़ा गया मौके पर, मोहाना पुलिस मौके पर है, सरस की टीम मौके पर है जो एफआईआर दर्ज करवा रही है। खाद्य सुरक्षा विभाग की दीपक सिंधी जी और रमेश यादव और राजेश नागर, सारे लोग सी एम एच ओ साहब भी मौके पर हैं, सारे यहाँ पे कार्रवाई कर रहे हैं।
Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।